271 देख लीजिए, क्या कहता है, यदि शूद्र द्रोह से ब्राह्मण आदि द्विजातियों का नाम और जाति ग्रहण पूर्वक बुरी बात कहे तो जलती हुई दस अंगुल की लोह सलाखा उसके मुंह में डाल देनी चाहिए। अब ये ध्यान से जरा समझिएगा इस चीज को। कह रहा है कि द्विजातीय, द्विजातीय किसको कहते हैं? वही ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य हो गया। तो शूद्र द्रोह से, द्रोह मतलब समझते हैं ना, द्रोह मतलब क्या होता है? द्रोह मतलब नहीं समझते हैं ना? द्रोह मतलब होता है कि ब्राह्मण कोई चीज आप पर थोप रहा है, जैसे धर्मग्रंथ थोप रहा है, हमने उसे द्रोह कर दिया कि नहीं हम तो नहीं लेंगे तुम्हारा, ये तुम्हारी बात हो सकती है, तुम ईश्वर के नाम पे कह रहे हो, लेकिन हम कैसे मान लें कि ईश्वर की बात है? ईश्वर होगा तो जितना तुमको दिया है उतना हमको भी देगा। ये इसको द्रोह कहते हैं कि आप उसकी बात नहीं मान रहे हो, आप वहां पे अपना तर्क लगा रहे हो, दिमाग यूज कर रहे हो, तो आप उससे द्रोह कर रहे हो। तो क्या कह रहा है कि जो ऐसा करेगा ना उसके क्या करो कि, और आप उसका नाम ले लोगे कि भाई उसके नाम से उसको पुकार लोगे, उसके जाति का नाम बोल दोगे तुम ब्राह्मण हो, तो क्या करेगा कि जलती हुई दस अंगुल तक, दस अंगुल जलता हुआ लोह सलाखा, लोहा का जो छड़ होता है वो खूब गर्म करके आपके मुंह में ठूस देगा, मुंह जला देगा। ये आपका जो है ये नियम है। इस तरह से आप समझ गए होंगे कि शूद्र जो है पिछले एक हजार साल से काहे नहीं पढ़ पाए हैं। ये जब पूछता है ना कि भाई शूद्र जो हैं उन पे कहाँ एक तो नहीं उदाहरण तो दीजिए कहाँ पे ऐसा हुआ है। अरे भैया तो कोई लिखेगा तब तो उदाहरण बचेगा। उसने तो अपनी किताब में लिख दिया कि यही यही नियम है, तो जब नियम है तो फॉलो भी किया होगा, तभी तो आज तक शूद्र का शूद्र अनपढ़ हो गए। जब ऐसा लार्ज स्केल पे कर देगा, ऐसे बीस पच्चीस हर गांव से दो चार लोगों को पकड़ पकड़ के मुंह में गरम गरम लोह सलाखा डाल देगा, उनके जीभ काट देगा, तो उसके बाद से आगे की जो पीढ़ियां होगी डर जाएंगी, पढ़ेंगी नहीं, कहेंगी जब हम जाएंगे तो फिर ऐसे ही कर देगा। तब तो इतना बड़ा परंपरा चला आया, लोग पिछले हजार साल में अशिक्षित हो गए, वो पानी तक नहीं पीते थे, डरने लगे, यही सब तो काम करता था, तभी तो उसके मनुस्मृति में लिखी हुई है। अब इसके बाद से यहाँ पे ये भी लिखा है कि शूद्र अहंकारवश किसी ब्राह्मण को धर्म का उपदेश करे तो राजा उसके मुंह और कान में खौलता हुआ तेल डलवा दे। मतलब आप समझ रहे हो कि शूद्र अहंकारवश, जैसे अहंकार कहने का इसका क्या मतलब है कि ब्राह्मण जो है उसके सामने आपको कोई भी वो नहीं करना है, मतलब उपदेश नहीं देना है। जैसे उसने कुछ कहा तो आपको कुछ भी नहीं कहना है कि नहीं आप गलत बता रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ ये ऐसे होगा, ऐसा कुछ भी उसको नहीं बताना है। अगर ऐसा करोगे तो कह रहा है कि राजा जो है उस शूद्र के मुंह और कान में खौलता हुआ तेल डलवा दे। तो इतना इन लोगों का मन बढ़ा हुआ था। ये जो ब्राह्मणवादी हैं, जो मनुस्मृति को अपना बाबूजी माने हुए हैं, इन सब का इतना मन बढ़ा हुआ था कि ये अचानक से कहते हैं उसका गर्दन काट लो, उसका जीभ काट लो, उसको ये कर दो, शूद्रों को ये कर दो, यहीं से इनको मन बढ़ा हुआ है। बताइए इतनी गंदी गंदी, इतनी हैवानियत भरी बातें जब लिखी हुई हैं और ये आज तक ब्राह्मण जो है, जो धार्मिक है, एक धार्मिक मुझे बता दीजिए जिसने मनुस्मृति का विरोध किया हो, कोई जो मनु का विरोध किया हो। वो ये कह देगा कि नहीं कुछ मिलावट हो गई है, किसी ने मिला दिया अंग्रेजों ने, ये वो, लेकिन उसे इनकार नहीं करेगा। तो बताइए कि एक धार्मिक व्यक्ति जो ईश्वर को मान रहा है या फिर भी मनुस्मृति को मान रहा है, तो वही ईश्वर आपका ईश्वर कैसे हुआ? मैं तमाम अपने बहुजन भाइयों से पूछता हूँ, भैया वो ईश्वर हमारा ईश्वर कैसे हुआ? ये बताना पड़ेगा ना आपको। ये क्यों आखिर च-, देखें, यहाँ पे दो चीज अलग-अलग करके देखिएगा। ईश्वर को मानना वो अलग चीज है, आप ईश्वर को मान रहे हो, आप ब्राह्मण हो, ईश्वर को मान रहे हो, क्षत्रिय हो, वैश्य हो, इवन शूद्र हो, आप ईश्वर को मान रहे हो, वो एक बात है, मानो, हम उस पर डिबेट कर लेंगे, डिस्कशन कर लेंगे, अच्छा है बुरा है, है कि नहीं है, उस पर कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे बात आ रही है कि जो ईश्वर को मान रहा है वो फिर इन इतनी वाहियात और गंदी चीजों को सीधे-सीधे गलत क्यों नहीं बोल रहा है? कितने ब्राह्मण जो हैं जो ईश्वर को भी मान रहे हैं और इसको भी गलत बता रहे हैं, आज जो धर्म गुरु हैं, बता दीजिए मुझे। ब्राह्मणों के जितने भी कथावाचक हैं, जितने भी इनके धर्म गुरु हैं, कितने ऐसे हैं जो मनुस्मृति को सीधे-सीधे कहते हो कि नहीं ये गलत चीजें लिखी हैं, ऐसा चीज जो है नहीं होना चाहिए, ये बिल्कुल गलत चीज है। हमारे जिसको हिंदू कह रहे हैं तो कहना चाहिए ना कि हमारे हिंदू भाइयों के साथ ये बिल्कुल गलत चीज लिखा है मनु, मनु बिल्कुल ही दुष्ट था, धूर्त था, ऐसी गंदी गंदी बातें कैसे लिख सकता था? वो नहीं कहेगा। तो जब नहीं कहेगा तो वो कैसे हुआ आपका? ये बागेश्वर धाम वाला जो है, इससे पूछिएगा ना कि मनुस्मृति खराब है कि सही है। मैं तो डिबेट के लिए उसको चैलेंज दे रखा हूँ, आता नहीं है डिबेट करने, कर लेना डिबेट। एक बार भी किसी धर्मगुरु ने इनको नहीं खराब बोला। यहीं से इनके मुंह चढ़ा हुआ है, मुंह बना हुआ है कि ये किसी को भी बोल देंगे कि ये कर दो वो कर दो और इस तरह की। तो ये तो आपने मनुस्मृति का देखा। अब जो है रामचरितमानस पे कुछ लोग क्या कह रहे हैं कि भाई रामचरितमानस जो है ना उसको आ, उसको नहीं लोग सही से समझ पाए हैं, उसको अच्छे से समझने की ज़रूरत है, ऐसा भी कुछ लोग कह रहे हैं। और क्या कह रहे हैं कि एक जो ढोल गंवार शूद्र पशु नारी वाला जो है वो कह रहे हैं कि उसमें वो रामचरितमानस में वो तुलसी ने नहीं कहा है, किसी और ने कहा है और अहंकारवश कहा है, तो इसीलिए वो मान्य नहीं है। तो जरा एक बार उसको भी खोल के दिखा देता हूँ। ये सुंदरकांड का है, गीता प्रेस गोरखपुर, सटीक जो मोटा टाइप है। इसमें इन लोगों का क्या कहना है, हाँ, इसमें ये जो आया है ना ढोल गंवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़ना के अधिकारी, तो इसमें क्या लोग कह रहे हैं कि भाई ये जो चीज़ है ना, ये अहंकार वाला ब्राह्मण जो है ये कहा अहंकार में भर के, कहा है, इसीलिए ये मान्य नहीं है। पर जो जिन्हों जो लोग भी ये बात कह रहे हैं, स्क्रीनशॉट शेयर कर रहे हैं और ट्विटर पे ट्रेंड कर करा रहे हैं, उनको मैं बता दूं, यहाँ पे दिखा दूं साफ-साफ कि भाई वो झूठ बोल रहे हैं। इसी सुंदरकांड में आप देखें जो प्रसंग आया है उसमें साफ-साफ यहाँ लिखा हुआ है कि अभिमान को छोड़कर वह ब्राह्मण के रूप में आया। क्या लिख रहा है? उसको कोई भी अभिमान नहीं है, बिल्कुल सही वाला ब्राह्मण बन के आया है। ये ध्यान दीजिएगा, एक समुद्र जो है उसको जो घमंड था, अहंकार था, उसको छोड़ छाड़ के, अभिमान को छोड़कर अब ब्राह्मण के रूप में आया। बहुत सीधा साधा ब्राह्मण आया और उसके बाद से भी आके क्या कह रहा है, ढोल गंवार शूद्र पशु नारी या सब ताड़न के अधिकारी, तब ये कह रहा है। तो तुलसी ने यहाँ पे दिखाया है कि उस समय ब्राह्मण की यही सोच थी, वो शूद्र के प्रति आपने मनुस्मृति देख लिया। अब ये बताइए कि तुलसी जो है क्या मनुस्मृति का विरोध किया है? अगर तुलसी ने मनुस्मृति का विरोध नहीं किया है, कहीं पे मनु को खराब नहीं बताया है, तो ये बताइए कि यहाँ पे जो लोग इस बात का बचाव कर रहे हैं कि यहाँ पे शूद्र पशु नारी की बात नहीं आई है, वो कैसे फिर सही हो जाएगी? या तो तुलसी जो है मनुवादी नहीं होता, गाली दिया होता मनु को कि नहीं मनु तो बड़ा धूर्त था, वो गलत गलत चीजें लिखा है, तब एक बार लोग कहते कि हाँ भाई तुलसी ने जो लिखा है ढोल शूद्र पशु नारी, ये तो ये तो समर्थक था शूद्र का और वो नारी का, तो इसका अलग परिप्रेक्ष्य से देखना चाहिए। लेकिन वो खुद ही मनुवादी है, या मनुवाद में तो पूरा शूद्रों को और नारी को गाली गलौज दिया गया है, उनका शोषण किया गया है। तो इसीलिए ये बात गलत है, क्योंकि ये अभिमान यहाँ पे छोड़ के आया है, सीधा साधा बन के आया है, तब भी उसके मन में खोट है शूद्र के प्रति, क्योंकि यही इनका धर्म है। ब्राह्मण धर्म का मतलब ही है कि आपको हमेशा एक लकीर चाहिए शूद्र की, जिस पर आप जिसको मंदिर की घंटा की तरह उसको धोते रहो, मारते रहो, पीटते रहो, तब जाके आपका ब्राह्मण धर्म होगा, आगे बढ़ेगा। अब जो है इनको मैं एक और दिखा दूं, एक और जगह पे जहाँ पे ये लोग वो बता रहे हैं, दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि राम ने कहीं भी गलत नहीं बोला है। तो ये वाला तो ये मैं दिखा ही चुका हूँ कि यहाँ पे साफ साफ ये कहता है, हे गंधर्व सुनो, राम ही कह रहे हैं, श्री राम जी ने कहा, हे गंधर्व सुनो, मैं तुम्हें कहता हूँ कि ब्राह्मण कुल से द्रोह करने वाला मुझे नहीं सुनाता है, सुहाता है। राम जी कह रहे हैं, जो राम जी हैं इनके, जिसको बताया जा रहा है कि राम जी कभी गलत नहीं बोलते, वो खुद कह रहे हैं कि भाई जो ब्राह्मण कुल से द्रोह करता है, मतलब इतना सब जो चीज है कि वो आपको ढोल कहे, ताड़ता मारता सापता हुआ भी आके आपको मार दे, पीट दे, कुछ भी कर दे, अगर आपने चूचा किया उसके सामने कि भाई आप गलत कह रहे हो, तो आपने ब्राह्मण कुल से द्रोह कर दिया, फिर तो वो राम को नहीं सुहाएगा। यानी राम कह रहा है कि शूद्रों का काम ही है कि ब्राह्मण से मारपीट खाते रहो, उनसे दब के रहो, उनसे नीचे रहो, ये राम है, ये हमारे भगवान नहीं हो सकते हैं भाई। आपके अगर भगवान हो सकते हैं तो बता दीजिए। ये श्लोक का यहाँ साफ-साफ यहाँ अर्थ है। जो लोग यहाँ पे गाना गा रहे थे वो देख सकते हैं, यहाँ पे सीधे-सीधे ये भी राम कह रहे हैं कि भाई ब्राह्मणों की सेवा कीजिएगा तब मुझ समेत राम ब्रह्मा आदि सब देवता आपके वश में हो जाएंगे। ये देख लीजिए, ये राम जो है राम के मुंह से ये कहलवा रहा है।
अब बताइए ब्राह्मण की आप सेवा किए हैं तो आज तक आप आए हैं? उल्टे और नीच पे नीच और पीछे होते गए हैं। और फिर ये वाला तो आप देखें, ये मार साप देता हुआ मारता और कठोर वचन कहता हुआ ब्राह्मण पूजनीय है, ऐसा संत कहते हैं। शील गुण से हीन भी ब्राह्मण पूजनीय है और गुण गणों से युक्त ज्ञान में निपुण भी शूद्र पूजनीय नहीं है। ये वाला भी आप देख लिए हैं। एक और जहाँ पे ये लोग रो रहे हैं वो मैं दिखा देता हूँ आपको, जहाँ ये अधम वाले में ये रो रहे हैं वो भी मैं दिखा ही देता हूँ, क्लियर हो जाएगा सबको। अधम ते अधम अधम अति नारी। अब अधम का मतलब क्या कह रहे हैं कि नास्तिक होता है। भाई अधम का मतलब यहाँ नीच है। अगर किसी को दिक्कत है तो आप जो है ये इसी के पहले वाला जो श्लोक है, मतलब दोहा है, जैसे ये एक नंबर है ना ऊपर वाला, तो ऊपर वाला एक में आप यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे लिखा भी है, यहाँ पे नीचे ये देख रहे हैं ना, अधम जाति में जड़मति भारी। यहाँ पे क्या कह रही है जो महिला है, उससे कहलाया जा रहा है अधम जाति में जड़मति मारी। अधम जाति यहाँ कह दी है, तो यही अधम जाति अगली बार यहाँ प्रयोग हुआ है। फिर आगे कहती है अधम ते अधम, मतलब वह वो अधम का मतलब यहाँ लिखा है ना मैं नीच जाति की, देख लीजिए यहाँ से ये अधम जाति यहाँ लिखा हुआ है, अधम जाति में, तो इसका अनुवाद किया है मैं नीच जाति की और अत्यंत मूढ़ बुद्धि हूँ। ये जो है उस महिला से क्या अधम जाति का क्या मतलब कहलवाया कि मैं नीच जाति की अधम। देख लीजिए जो बोल रहे थे कि अधम का मतलब नास्तिक होता है, अधम का मतलब साफ साफ यहाँ लिखा है नीच जाति। और फिर यहाँ पे ये लिखा जा रहा है अधम ते अधम अधम अति नारी, जो अधम से भी अधम है स्त्रियां उनमें भी अत्यंत अधम है, मतलब जो नीच से भी नीच है। यहाँ पे इनको शर्म आ गया है गीता प्रेस गोरखपुर वालों को कि यार ऊपर अधम जाति मतलब तो हम नीच जाति लिख दिए, लेकिन यहाँ भी लिखेंगे ना जो नीच जात, नीच जाति में भी नीच है, स्त्रियां उनमें भी अत्यंत नीच है, ये लिख देंगे तो हम लोगों का तो रामचरित का लुटिया डूब जाएगा। तो इन्होंने उसका अनुवाद ही नहीं लिखा। ऊपर देख लीजिए अधम जाति को यहाँ पे नीच जाति लिख दिया अनुवाद करके, लेकिन यहाँ पे अधम ही लिखा है। लिख देता यहाँ भी अधम का मतलब नीच जाति, तो इनके पूरा का पूरा जो है पोल पट्टी यहीं पे खुल जाती। तो यहाँ पे आप साफ साफ देखते हैं और आगे भी लिखता है मैं मंदबुद्धि हूँ। स्त्रियां बताइए, और स्त्रियां लिखा है, ध्यान दीजिएगा स्त्री नहीं, ये अपने बारे में एक स्त्री के बारे में बता रही होती तो अलग बात है, यहाँ पे स्त्रियां सारी स्त्रियों के बारे में बताया गया है कि वो नीच में भी नीच हैं, स्त्रियां उन सब में भी नीच है। ये इन लोगों की सोच थी, ये चीज थी। दूसरी बात कि कहीं पे भी एक जगह भी जब ये बात चल रही है तो राम भी तो वही है ना, राम से ही बात चल रही है, तो राम को ये बात कहना चाहिए कि भाई देखें आप जो ऐसा कह रहे हो ऐसा नहीं है। या ब्राह्मण से भी जब समुद्र से बात हो रही थी, जब बोला ढोल शूद्र पशु नारी ताड़न के अधिकारी मारने पीटने की, तो उससे भी बोलता है कि नहीं आप जो स्त्री के बारे में बोले हो, शूद्र के बारे में बोले हो, ये गलत बात है, ऐसा नहीं बोलना चाहिए आपको। वो भी तो कहीं नहीं बोलता है।
तो ये पूरा नफरती किताब है जो हम सबके बीच में नफरत पैदा कर रहा है, बहुजनों के बीच में आज तक नफरत पैदा करते आया है। हम लोग आज तक पिछड़े, अति पिछड़े, शूद्र, अछूत हम लोग इसीलिए बन पाए हैं क्योंकि यही सारी किताबें ब्राह्मणों के पास थी, यही सब पढ़ते थे और पढ़ पढ़ के हम लोगों का शोषण करते थे। और आज भी ब्राह्मण चाहता है कि कॉन्स्टिट्यूशन की बजाय यही धर्म ग्रंथ पढ़ें सब लोग, और सब लोग इसी तरह से अभी भी फंसे रहें और पीछे बने रहें और बेवकूफ़ बने रहें। जबकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है कहता है हमें साइंटिफिक टेम्परामेंट को इंकरेज करना। तो ये चीज़ यहाँ पे सबके समझने योग्य है।